नमस्कार में गौरी देख रहे हैं आप सी नियूज भारत वक्त है नियूज बुलेटिन का बुलेटिन में बात करेंगे बिशनौर की जहां पत्रकार एकता मंच ने भीशन गर्मी में वित्रत किया शर्बत बात करेंगे जश्पुर की हाँ पुलिस ने वैद गांजी और बा पाज शुरू होते ही जुलसा देने वाले भीशन गर्मी को देखते हुए पत्रकार एकता मंच की ओर से नगीना चौक पर शर्बत वित्रण शिवर का आयोजिन किया गया शिवर का शिभारम एसपी पूर्वी धर्म सिंग मार्चाल ने किया साथी कोतवाली प्रभारी निर पानिये लोगों को शर्बत वित्रत किया गया इसके लावा कई सामाजिक संगट्नों के पताधिकारी वसमाज सेवियों ने भी शिवर में हिस्सा लिया सर्व ब्रामण महासभा के प्रदेश अधिक्ष वपत्रकार एकता मंच के संरक्षक अनिल शर्मा एडवोकेट ब्राम अंसारी आदी ने भी शिवर में हिस्सा लिया लगवक तीन गंटे तक चले शिवर में साक्षणों लोगों ने शर्बत ग्रहन किया जवरान मंच के संरक्षक अनिल शर्मा एडवोकेट अधिक्ष रावुल श्याम उपाधिक्ष मुम्ताज अंसारी मामंत्री शाकिर अंसा में भी लगातार जारी रहेंगे और नगर के अलग-अलग इस्थानों पर शिवरों का आयोजन किया जाएगा आई जानते स्विष्ण में महासची पत्रकार एक्तामंच मुहमद शाकिर ने आगयो और क्या कुछ कहा पत्रकार एक्तामंच की जानिफ से धामपूर के नगिना चुराय पर भीषन गर्मी को देखते हुए रागी को मीठा सर्वत पिलाया इस दो रांग कलब के सभी सर्देशों ने बढ़ चल कर हिचा लिया कारी करम में स्पी पूर्भी शिर्धर्म सिंग मार्शल और कोत वाली के प्रभारिन रिक्षक किशन अवतार जी ने भी भाग लेकर रागीरों को अपने हातों से मेठा सर्वत पिलाया भविश्य में भी संगणन द्वारा इस तरह कारी कराये जाएंगे ताकि वीचन गर्मी में रागीरों को मिठा सर्वत पिकर कुछ राहत मिले इस कारी करम में सयोग देने वाले सभी संगणन के पतादिकारी सदस्ये एवं आम नागरिकों का हम दिल की करायाई से आभार गट करते हैं जालना जिरी के अबंड तहसील के रेवल गाउं में एक जली योजना चल रही थी लेकिन कुछ दिन पहले तूफान और बारिश के कारण योजना में खराबी आ गई बिश्री कटोती के कारण जलापूर्ती योजना धस्त हो गई थी 5-6 दिनों तक जलापूर्ती बंद रहने से रेवल गाउं में पानी की भारी कमी हो गई इस खबर को मेडिया ने प्रमुक्ता से दिखाया था इस खबर के बाद महरास्टर के मुख्यमंत्री एकनाज शंदे ने सीधे जालना कलेक्टर डॉक्टर श्रेक्रश ने पानचाल से फोन पर बात की और उपाय करने की निर्देश दिये गए इसी की देट करेक्टर ने रेवल गाउ में पानी की समस्या का समाधान कर पेजल टैंकर शुरू करने की आदेशनिये हैं जहां भी इस तरह से जलापूर्ती योजना बाधित हुई है महापर ततकाल पानी की टैंकर शुरू किये जा रहे हैं ऐसा अजिला करेक्टर श्री कृष्ण पांचाल ने बीडिया से बात करते समय कहा आई ये जानते हैं स्विश्ण में श्री कृष्ण पांचाल का आगे क्या कुछ कहना था दक्षता केतले हुती आणि ति थे पुरूवत सर्व पानीपूरोटा सुरु करने तले थैं टेच पांचाल है तो सुद्धा सुरूरित करने तले है बास्ते शाहधी वस साधरान था भल्खा माणि कृष्ण पांचाल ने दर ने तले चैनल आखें से तक लिडिया बटले हैं तर्थी चंगली करने दिरूए एवं तसकरी में प्रयुक्त बाइक कीमत बीस हजार रुपए बरामत कर जब्त किया गया आकाश गुप्ता के विर्द थाना दुल्दुला में धारा बीस एड़ी पीएस एक के तहट अपराद दज कर लिया गया है इस वरान पुलिस अदिक्षक जैश्पूर शशी मुहन सिं सूचना दे सकते हैं एक जिम्यदार नागरिक होने का परिचय दें सूचना देनी वाले का नाम को उन्टा गोप्रिय रखा जाएगा एबंब उन्हें पुरुस्क्रित किया जाएगा आईए जानते हैं सब्सक्राइब पर्मा जश्पूर ने आगे और क्या कुछ बताया सिर्वान पुलिस दिक्षक मोदे के द्वारा दिये गें मिल्केस्टान सारक सर लगाता इस दिले पे मादक पदाब और परस्परों की जृत खड़ी कावाई की जाए थी उसी के तार्विम्य में आणा दुल्दूला के अंदर देत एक बुल्दी से सुचना पराप्त पुल्दूला एक गाенचा की सफ्लाई के करने की सुचना मिली है यसे सुचना की मिलेillarना क्वशय के विश्य स्थमद्धित की के और इसी के रुप्वे की सुचने का दाप्तर ग्राम राइडी के डूर्सी नाला के पास घ्यरा बंदी करने के बाद उनकी कपजेब से एक मोटर साइकिन और गांजा जश्पूर से सीन्यू समवादाता देपक वर्मा की रिपॉर्ट खबर करणाल से हैं जहां आपको बता दें कि इंद्री विधान सभा के गाउं उडाना के इश्वर रमेश वा प्रेम ने बताया कि गाउं में बड़े पुराने पेड धार्मी के स्थल मंदिर पर लगे वट ब्रिक्ष वा अन्य पेड गाउं के कुछ शरार्ती तत्पू ने मिलकर जड़ से उखाड दिये जिसको लेकर गाउं की लोगों ने हाल ही में जिला के उपायुकत महोदे और SDM इंद्री को शिकायती काटे गए पेडों के मामले में जिसमें उन्हों ने बताया कि 70 से 30 वर्ष खड़े पेड काटने को लेकर बताया कि पेडों की पूजा अर्चना करते हैं ग्रामीर महिलाएं वह पुर्ष बिना किसी परमीशन के अनुसार काटा गया पेडों को ग्रामीरों ने गाउं के दो लोगों का नाम लिया और बताया कि नीम का पेड सतर साल पुराना था और तीस साल पुराना वर्टब्रिक्ष का पेड था और दस साल पुराना आवले का पेड था गाउंवालों की गयर मौजूदगी में पेडों को दोपहर के समय काटा गया मेडिया को जानक SGM अशोक को दोबारा से मिलेंगे 20 माई 2024 को दुपहर के समय चरारती किस्म के व्यक्तियों ने पेड कार दिये जो की खीक नहीं आईए सुनवाते हैं स्विश्य में ग्रामेडों ने और क्या कुछ कहा यह मंदर का है मांगें दूसरा कमेटी वड़े तो है नो कि लोग वह रमेश जाटा पौण ड़क्तरा पंदत जी दिर दीर इनको पूझते ते गयों ले बड़को पूझते थे आउले के पूझते शिभ जी की पूझत या अउले की बड़की जबरदस्ति कट्या अगानिंग कि आजिया गहों के वह यह इसके लावा वर्सों से खड़े हुए थे यह यह तो साख़वास नेम कभे आप दूसरा इस खड़े थे लिए अभी आपने शिकायत कहा कहा दी है जिए अधियम हिंद्री इंद्री इस तो अभी कारवाई चाहूं हाँ मिलना भी चाहूं आंप तो तो भी प्रमीशन वगैरा भी ले गई थी यह कि अधिये कुछी नहीं को शूचना दी गई थी किसी को सूचना दी नहीं पेड़े की कटाई होने के बावजूद भी नहीं ना कोई सूचना उपनी मनमर जी हुई है अपनी मनमर जीए थे कर रहा हां एक और चीज में मुद् सबसे बड़ी बात यह कि मतलब पुरे गों में कहीं भी महीं का पेड़ नहीं उफिर मदर बिया मंदर इसके ठीक दो दिन गवाद ही कि लांशीर के लिए इन हैं को भाद का पेडらい सिखोड़ दाब का पेड़ा नहीं चछोड़ यह वह कमें कि क्या इनके परिवार में किसी की मौत नहीं होगी सरबस्राइध की कारवाई है करनाल से सीनियू सम्मादाता बिंदर सर्मा की रिपॉर्ट खबरीव सेजा समाजवादी पार्टी के नगर अधिक्षर रामकिशोर आदिवासी ने नगर पश्र डभारा के सीमो को पत्र लिख कर मांग की है कि पानी का घोड संकट आ चुका है जिसकारण सभी वार्डों में पानी की भारी किलत देखी जा रही है सपा के नगर अधिक्षर ने पत्र में लिखा है कि वार्ड 6 के गली नमबर 1,2,3,4,5,6 इस तरह वार्ड 7 में गोता, खरेहा, धुरुकूच, बंजरिया, चौकिहा वार्ड 1 के बस्ती में रोड में बस्ती में वार्ड 2 और 3 के आदिवासी वार्ड 4 के मुसलिम और संकर देखा गया उन्होंने बताएं कि नगर परिशद में आदिवास्यों डलितों के वार्डों में भेदभाव देखने को मिल रहा है। उन्होंने कहा कि तीन दिन के अंदर पानी की पूर्टी नगर परिशत नहीं कर पाता है तो समाजवादी पार्टी को नगर परिशत का घिराव करने को बादी होना पड़ेगा सपानगर अदिक्ष रामकिशोर आदिवासी ने सभी वार्टों महलों का दौरा कर मीडिया से चर्चा के दौरान अपनी बात कहीं आईए सुनाते हैं जौरान उन्होंने और क्या कुछ कहा का नाम है आपके आपके तो रामकिशोर आदिवासी आप अपत क्या है किस पाद में है आप हम समाजवादी के अध़च अच्छा नगर पंचाई दभावरा का समस्या है समस्या यहां 15 वाड है हमारे यहां किसी वाड में पानी नहीं दिया जाता है च्छे में साथ में आठ में नौ में जहां यादवासी टोला है वहां कुछ नहीं किया जाता है यहां हम लोग कितनी सिकाई किये सब कुछ कर डाले चरोरी विंती किये परा तक यह पानी का कहीं विवस्ता नहीं किये कितने जानबर मर रहे हैं कितने वह आदमी पियासों के मारा मर रहा है यह लोग कुछ सुन नहीं रहे हैं आए दिन ही सुनते हैं तो यह समाज बादी पालती अंडोलन बैठे की हम लोग टरेंगे नहीं वहां से जो नहीं तर्षे मौपिस से चाहिए जितना खुछ भी हो ज जाती है तो हम लोग अंडोलन करके बैठ जाएंगे ओहीं कहां अंडोलन करेंगे नगर पंचाइद में जहां नगर अध्यश बैठता है श्रेमों बैठता है अच्छा क्या नाम है आप रामकिश्रों रादबासी रीवा से सीन्यूस अमधाता अर्जुन तिवारी के रिप में एफड़ित पड़ित दिप्टी रिवारी के रिवारी के दोई थेमो लुश डन वीछ ठामकिशणों अख्यों स्मुचल था इवारी के रिविएजन अर्ण मेनस में तो आवरी के रिवारी के बैठता है व उड़ित पपёт ते तो दो पतख जो दो सने ःो फईएएजन